कार्यक्रम इनसे मिलिए के श्रोताओं को हमारा नमस्कार। आज हम आपकी मुलाकात करवाने जा रहे हैं एक कुशल वक्ता, शिक्षक, प्रशिक्षक, Motivational Speaker पंकज चतुर्वेदी जी से। पंकज जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में।
बहुत बहुत धन्यवाद और सभी श्रोताओं को मेरा नमस्कार।
और जैसा कि हमने अपने कार्यक्रम की शुरुआत में ही कहा कि Motivational Speaker हैं, तो इसके बारे में जानकारी चाहेंगे कि वास्तव में मोटिवेशनल स्पीच क्या होती है?
देखिए, मोटिवेशन एक इतना व्यापक शब्द है कि जिसको संक्षिप्त में परिभाषित करना थोड़ा कठिन है, पर मुझे ऐसा लगता है जो मेरा थोड़ा बहुत तजुर्बा है क्षेत्र में लोगों से संवाद का, बातचीत का और उसके बाद जो परिणाम सामने आते हैं, तो मेरे हिसाब से मोटिवेशन की यही परिभाषा है कि आदमी को उत्साह, आनंद और सकारात्मकता की तरफ लेकर जाना, उसके जीवन को प्रेरणादायी बनाना।
हम्म। जी, बहुत अच्छा ये जानकर लगा कि आप लोगों को आनंदित करने का, उनके जीवन में उमंग और उत्साह लाने का कार्य कर रहे हैं। पंकज जी, हमने आपके बारे में जैसा पढ़ा सुना है, खुश रहें और खुशी दें, ये आपका मूल मंत्र लगता है हमें। इसको थोड़ा सा विस्तार से जानना चाहेंगे।
देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि खुशी और गम, सुख या दुख, दोनों प्रकृति के अनिवार्य भाग हैं, अनिवार्य हिस्सा हैं।
जी।
और विज्ञान ये कहता है कि जहां आपने अपने आप को मेंटली ट्यून किया हुआ है, यदि आप फोकस्ड हैं, आप जैसे हम यहाँ की बात कर रहे हैं तो ये हमारा कार्यक्रम जा रहा है एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी पर श्रोताओं तक जा रहा है।
हम्म। जी।
यदि वो फ्रीक्वेंसी डिस्टर्ब हो जाएगी तो या तो मेरी और आपकी आवाज़ उन तक क्लियर नहीं जाएगी, या किसी और फ्रीक्वेंसी पे जाएंगे तो उनको कुछ और सुनाई देगा।
हम्म, हम्म। जी।
ठीक ऐसे ही खुशी है कि खुशी एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी पर यदि आपका माइंड सेट है और वो हमारे हाथ में इससे बिल्कुल उतना ही आसान है जितना रेडियो की फ्रीक्वेंसी बदलकर किसी और रेडियो स्टेशन पर जाना या किसी और फ्रीक्वेंसी पर जाकर कुछ और सुनना।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
मैं हमेशा इसीलिए इस बात को बोलता हूँ कि सफल होना बहुत आसान है, लेकिन चुनौती यह है कि सफल आप होंगे इसका विश्वास करना वो सबसे कठिन काम है।
हम्म।
और लोग विश्वास की उस जो चुनौती है उसको पार नहीं कर पाते और फिर असफलता के लिए तमाम दोष गढ़ते हैं। तो उसका सबसे पहला कदम है खुश रहना। आपको ढूंढना है कि आप कैसे खुशी ढूंढ सकते हैं। मैं जो मोटिवेशन का संवाद करता हूँ बच्चों से यही बात करता हूँ कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज है चेंज your mindset.
हम्म।
मैं बड़ों से बात करता हूँ उनको भी बोलता हूँ कि चेंज your mindset.
बिल्कुल। हम्म। बहुत अच्छा, आपने रेडियो की फ्रीक्वेंसीज के माध्यम से हमारे श्रोताओं को एक बहुत सरल रास्ता सुझा दिया कि किस तरह से हम अपनी खुशी को स्विच कर सकते हैं।
आ, मेरी पहली प्राथमिकता बच्चों को मोटिवेट करने की है, जिसमें स्कूल कॉलेज के बच्चे होते हैं, क्योंकि दो चीज़ें, एक तो वो अभी उनकी फाउंडेशन मतलब नींव का दौर है और साथ-साथ उनको करियर तय करना है, और तीसरा उनमें कंपेरेटिवली निगेटिविटी कम है, तो उनसे बात करके आपको ज़्यादा अच्छे परिणाम मिल सकते हैं।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म।
दूसरा, मैं बच्चियों से और महिलाओं को बात करने को प्राथमिकता देता हूँ। उसका कारण बहुत स्पष्ट है कि यदि एक मेरी बहन, बेटी या माता वो मोटिवेटेड है, संस्कारित है, शिक्षित है, खुशी, आनंद और सकारात्मकता की बात समझती है, तो वो फिर पूरे परिवार की धुरी होती है।
जी। जी।
बहन बेटियों का मानसिक सशक्तिकरण मोटिवेशन के माध्यम से आवश्यक है। तो मेरी प्राथमिकता बहन बेटियों माताओं से बात करने की होती है और जैसा मैंने अपने आप को फ्रीक्वेंसी ट्यून कर के सेट करके रखा है तो मुझे अवसर भी खूब मिलते हैं। जहाँ बातचीत करने जाता हूँ तो मेजोरिटी में बेटियाँ होती हैं, बहन होती हैं, माताएं होती हैं।
जी। जी, और वही बहुत ज़रूरी है क्योंकि हर वर्ग की एक अलग रिक्वायरमेंट होती है। स्पिरिचुअल रिक्वायरमेंट अलग होती है, उनकी आवश्यकताएं, साइकोलॉजिकल जो उनकी मनोवैज्ञानिक आवश्यकताएं अलग होती हैं। तो आप अपने आप को किस तरह से अपडेट रखते हैं?
देखिए, आपने बहुत वाजिब सवाल पूछा और जैसा मैंने कहा कि करीब 700 करोड़ लोग हैं इस पूरी धरती पर और सबके साथ चौबीसों घंटे एक जैसा दौर नहीं आता।
जी। हम्म।
जीवन है ही अप्स एंड डाउन्स, उतार चढ़ाव आते हैं और ये विज्ञान सम्मत है।
जी।
तो मुझे भी चुनौतियां आती हैं, पर मैं प्रयास करता हूं कि अपने आप को इतना मानसिक रूप से सशक्त रखूं, अपने आप को खुशी पर, पॉजिटिविटी पर फोकस रखूं, तो उसके लिए मुझे भी अपडेट लेने पड़ते हैं और रोज अभ्यास करना पड़ता है और मैं जो लोगों को सिखाता और बताता हूं उस पर खुद अमल करता हूं।
जी। जी।
मैं दो आ, समय जीवन के, मतलब हमारे 24 घंटे में, सबके पास 24 घंटे में, उसमें दो टाइम ऐसे हैं जो किसी भी व्यक्ति के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। जब वो प्रातःकाल सोकर उठता है, जो दो तीन मिनट का आत्मसंवाद है और आप सकारात्मक बातों को सोच सकते हैं, ये आपके हाथ में है और ये अभ्यास से आएगा।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
तो एक सुबह का समय दो तीन मिनट अपने आप से बिस्तर छोड़ने के पहले आत्मसंवाद कीजिए और जिन जिन चीज़ों के लिए आप जो आप आप चाहते हैं कि आज आपके जीवन में घटित हो आज के दिन में, उनके बारे में बातचीत कीजिए कि वो सब अच्छा अच्छा आपके साथ हो रहा है। इससे और इंपॉर्टेंट पार्ट है वो तब जब आप रात में बिस्तर पर सोने जाते हैं।
जी, बिल्कुल वही।
वो काम करता रहता है और हम 10, 20, 25, 50, 40 जो आप इस सब कॉन्शियस को ऑर्डर करेंगे वो उस पर काम करेगा।
हम्म हम्म।
तो इसलिए ये दोनों समय बहुत महत्वपूर्ण है। दो दो पाँच पाँच मिनट आपकी लाइफ के 24 घंटे तीन सौ पैंसठ दिन पूरा जीवन बदल सकते हैं।
तो उसके लिए लाइफ का अनुशासित होना बहुत ज़रूरी है।
इसीलिए हम दो तीन बातें करते हैं कि किसी और की राय आपका व्यक्तित्व निर्धारित ना करे।
जी। हम्म हम्म।
आजकल ये एक बहुत बड़ी चुनौती है कि क्या कहेंगे लोग, सबसे बड़ा रोग।
बिल्कुल। हम्म,
और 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 ये एक अजीब सा इत्तेफाक है कि दुनिया में 90 परसेंट लोग जो हैं वो दूसरों के कहे के आधार पर अपने आप का स्व व्यक्तित्व का निर्धारण करते हैं, जो सबसे गलत है।
जी।
तो आप अपनी सुनिए कि लोग सोशल मीडिया के माध्यम से दुनिया भर से कनेक्टेड हैं, पर जो सेल्फ कनेक्शन है वो खत्म हो चुका।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
और वो जो सेल्फ कनेक्शन की खत्म हुआ है, वही सारी चुनौतियों और समस्याओं की जड़ है। तो अपने आप से जुड़िए, अपने आप से संवाद करिए और अपने आप को अनुशासित करिए।
हम्म हम्म।
ये सोशल मीडिया और बाकी सारा जो भी कुछ है वो आपके जीवन में आवश्यक जरूर है, पर अनिवार्य नहीं है।
हम्म हम्म। जी।
अनिवार्य आत्म अनुशासन है। अपने आप को अनुशासित करिए और इसीलिए हमारे बुजुर्ग लोग कहकर गए, संगत का असर।
जी।
तो ये कोशिश करिए कि आपका मेंटल ट्रांसफॉर्मेशन हो, आप आत्म अनुशासित हो। नंबर दो, ओनली क्वालिटी पीपल, जो आपके लक्ष्य के लिए, आपकी प्रसन्नता के लिए आपको सहायता करें। और दूसरा, कम्युनिकेशन स्किल हमको बहुत डेवलप करने चाहिए, क्योंकि आप कपड़ों से, वेशभूषा से बहुत अच्छे लग सकते हैं, पर आप जब मुंह खोलें तो आपकी एक ऐसी अनूठी पहचान बने कि वो सदा सामने वाले के मन मानस पर अंकित हो जाए कि हम आज किसी ऐसे व्यक्ति से मिले जिसमें एनर्जी पॉजिटिव थी, पूरी सकारात्मकता भरी थी।
जी। हम्म हम्म। जी। जी।
और वो जो पॉजिटिव वेव्स हैं वो ट्रांसफ़र होती हैं। एक एक सिस्टम है, हम आज कंप्यूटर के दौर में बात करते हैं कि गार्बेज इन गार्बेज आउट। आप जो यदि जो हमारे मन मस्तिष्क में जो गया वही मुंह से बाहर निकलेगा। तो वहां नियंत्रण लगाना है और संगत का ध्यान रखना है।
हम्म हम्म।
तो आप मान के चलिए कि अच्छी संगत होगी तो जीवन की सार्थकता सुनिश्चित है।
और हमें भी लगता है कि हमारे ये समय सार्थक हो रहा है। आपके बारे में हमें पंकज जी ये भी पता लगा है कि आप सरकारी स्कूलों में निःशुल्क प्रशिक्षण देते हैं, शिक्षण देते हैं, तो ऐसी क्या ज़रूरत आपको महसूस हुई?
कि मैं खुद सरकारी स्कूल में पढ़ा हूँ। बहुत सारे प्रयास हुए सरकारी स्कूलों में परिवर्तन करने के, पर जो मानसिकता है, मतलब भौतिक संसाधन तो बहुत जुट गए, पर मानसिक रूप से जितना सुदृढ़ उन बच्चों को होना चाहिए वो मुझे लगा नहीं है।
हम्म हम्म। जी जी। हम्म।
और वहाँ ना मिशन है ना मोटिवेशन है।
बिल्कुल।
और इसीलिए मैंने तय किया कि मिशन फॉर मोटिवेशन सरकारी स्कूल और कॉलेज के दोनों, सरकारी स्कूल कॉलेज दोनों में मैं निःशुल्क बात बात करता हूँ।
जी।
और मुझे ऐसा लगता है कि ये मेरा उस समाज को कंट्रीब्यूशन है जिस समाज का मैं हिस्सा हूँ।
हम्म हम्म हम्म।
तो मैं प्रयास कर रहा हूँ कि मैं अपने इन छोटे छोटे कदमों से, जिस प्रकृति ने, जिस ईश्वर ने मुझे ये अवसर दिया, एक मनुष्य का जीवन दिया, तो मैं एक बेहतर मनुष्य के तौर पर काम कर सकूं और अपनी भूमिका का सार्थकता के साथ निर्वहन कर सकूं।
जी जी। बहुत ही अच्छा आपने बताया। और क्योंकि आजकल तो जानकारियों का भंडार है, बहुत सारे प्रवचन सुनने को मिलते हैं टीचर से, परिजनों से।
देखिए, एक कहावत है कि अति सर्वत्र वर्जित है, यानी अति हो तो वो हानिकारक होती है।
जी जी।
वैसे ये इन्फ्लेशन ऑफ इंफॉर्मेशन या नॉलेज आप कह सकते हैं कि ढेरों पड़ी हुई है, और उसमें से काम का क्या है तय करना है।
हम्म। बिल्कुल।
और खराब नहीं जो इन्फॉर्मेशन है ना, मैं उसकी बुराई कर रहा हूँ, लेकिन यदि आप फिफ्थ क्लास में हैं और यदि आपको बीएससी पार्ट वन का करिकुलम पढ़ने को मिल जाए तो ना तो आप समझ पाएँगे ना वो आपके किसी काम का है।
जी। अनावश्यक। जी जी। हाँ।
तो आपको इस बात का निर्धारण करना है कि आपके काम का क्या है और उसके लिए आपको ये तय करना पड़ेगा कि अभी आप किस लेवल ऑफ एजुकेशन के योग्य हैं।
जी।
तो मुझे लगता है कि इस मामले में हमको ये तय करना पड़ेगा कि अभी हमारी प्राथमिकता, प्राथमिक आवश्यकता क्या है और उसके लिए अपने आप को शिक्षित करना पड़ेगा और उसमें आप एक्सपर्ट की ओपिनियन ले सकते हैं।
क्या है? जी जी। बिल्कुल। जी।
आप जिनको आप गुरु मानते हैं, वो आपके स्कूल के टीचर हो सकते हैं, कॉलेज के टीचर हो सकते हैं, आपके पेरेंट्स हो सकते हैं, आपके सिबलिंग्स यानी आपके भाई बहन हो सकते हैं जो आपसे बड़े हैं, तो वहाँ आप तय कर सकते हैं और बहुत आसान है।
बिल्कुल। जी। जी।
अगेन ये कि आपको आपका माइंडसेट रखना है कि आपके काम की कौन सी चीज़ है जिससे फौरी तौर पर आपको अभी एडवांटेज हो सकता है और उसमें आप तय कर सकते हैं कि आ, मेरे आ, आ, तीन महीने का ये करिकुलम होना चाहिए पर्सनल ग्रोथ का, छः महीने का ये करिकुलम, साल भर का ये, इस तरीके से आप तय कर सकते हैं
तो ये डिस्क्रिप्शन ये ही जो है वो गुरु का कार्य होता है, क्योंकि वो जो इतनी सारी चीज़ों का भंडार है उनमें से कौन सी चीज़ आपके लिए उपयुक्त है ये एक गुरु ही बता सकता है।
निश्चित तौर पे। मैं हमेशा इसलिए कहता हूँ कि आस्क द एक्सपर्ट. तो हमेशा जो आप जिस क्षेत्र में आप जाना चाहते हैं उस क्षेत्र का जो विशेषज्ञ है उससे बात करेंगे तो वो समझदारी भी है और परिणामदायक भी है।
पंकज जी, बहुत अच्छी बातें हुई हम हमारी आपके साथ। अब एक आखिरी प्रश्न, जीवन में आपको सबसे महत्वपूर्ण क्या है? पैसा, शिक्षा या हमारे संबंध, किस पर सबसे अधिक ध्यान दिया जाना चाहिए?
अब मुझे लगता है कि निर्विवाद रूप से शिक्षा पर सबसे ज़्यादा ध्यान दिया जाना चाहिए और हमारे साथ समाज में चुनौती यह है कि हम लोग साक्षर हैं पर शिक्षित नहीं हैं, यानी हम सब लोग लिटरेट हैं पर एजुकेटेड नहीं हैं।
सही कहा।
हम लोग पास बड़ी बड़ी डिग्रियां हैं, बहुत सारे कोर्सेज हमने किए हुए हैं, पर जीवन के कई पाठ्यक्रम ऐसे हैं जहां पर हम लोग फेल हो जाते हैं।
हम्म।
उसका कारण यही है। तो मुझे लगता है कि शिक्षा से बढ़कर कोई उपाय हमारे पास नहीं है। यदि आप शिक्षित हैं तो पैसा, संबंध, व्यवहारिकता, सफलता, जीवन की चुनौतियां, सकारात्मकता सब आप हासिल कर सकते हैं और शिक्षा के बहुत सारे माध्यम अब उपलब्ध हैं।
जी।
पर अगेन आपको योग, किसी योग्य व्यक्ति से सलाह लेना है कि आपका करिकुलम, आपका पाठ्यक्रम क्या होना चाहिए, आपका पथ क्या होना चाहिए, आपकी चुनौतियों से आप कैसे रास्ता पा सकते हैं, तो किस तरफ आपको जाना है, सब कुछ तय है। और यदि आपने आत्म अनुशासित कर लिया स्वयं को और, और आप शिक्षित हैं जीवन के हिसाब से, डिग्री के हिसाब से नहीं, तो आप ये मान के चलिए कि ज़िंदगी में जो आप चाहेंगे, ये मेरा वादा है कि वो कोई आपसे नहीं छीन सकता, कोई आपको नहीं रोक सकता।
और इसी पर एक और प्रश्न, जब हम बात कर रहे हैं परीक्षा की या जब हम बात करते हैं सफलता की, तो क्या लाइफ में हर समय एक ना एक परीक्षा होती है, क्या किसी एक परीक्षा से ही किसी व्यक्ति की क्षमताओं का अंदाज़ा लगाया जा सकता है?
आ, मैं परीक्षा की इस प्रक्रिया से और उसके परिणामों का जिस प्रकार का मूल्यांकन समाज में किया था तो उससे असहमत हूँ।
जी।
और आपकी जो मार्कशीट है वो आपकी लाइफ शीट नहीं है।
अच्छा।
मैं ज़िंदगी में परीक्षाओं में हाफ़ ईयरली एग्ज़ाम जो अर्धवार्षिक परीक्षा होती थी तब तो हाफ़ ईयरली तो अब टर्म चली, तब हिंदी में अर्धवार्षिक परीक्षा कहते थे, वो त्रैमासिक परीक्षा कभी पास नहीं हुआ, हमेशा फेल हुआ।
हम्म हम्म। जी। <laughs> जी।
पर एनुअल एग्ज़ाम पास करता था। बीएससी फ़र्स्ट ईयर में आने के बाद मैथमेटिक्स में फेल हुआ, केमिस्ट्री में सात और मैथ्स में बारह नंबर थे, दो सब्जेक्ट में फेल था तो फेल हो गया। पर उसके बाद मैंने तय किया कि इस केमिस्ट्री से मैं निपटता हूँ और मैंने फिर एमएससी एनवायरमेंटल केमिस्ट्री करी फ़र्स्ट क्लास 72 परसेंट के साथ।
जी। क्या बात है।
तब बहत्तर परसेंट बहुत होते थे, आजकल तो इन्फ्लेशन ऑफ़ मार्क्स है।
जी।
तो इसलिए ये कोई महत्व, ये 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 अप्स एंड डाउन का हिस्सा है।
सबसे बड़ी चीज़ है। जी।
देखिए, जो बड़े बड़े कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम होते हैं, लोग पाँच पाँच छः छः अटेम्प्ट करते हैं। क्यों छः अटेम्प्ट सात अटेम्प्ट रखे?
हम्म हम्म।
इसलिए कि उनको पता है कि एक परीक्षा आपकी सफलता का पैमाना नहीं है। ऐसे जीवन में, चाहे वो आपके पाठ्यक्रम की परीक्षा हो, ज़िंदगी की परीक्षा हो, नौकरी की परीक्षा हो, एक परीक्षा को लेकर कभी निर्धारण मत करिएगा और हारना मत।
ज़िंदगी।
Never ever never ever never ever give up, कभी मत छोड़िएगा।
बहुत अच्छा। इसी पॉजिटिव नोट पर हम इस बातचीत का समापन करना चाहेंगे। पंकज चतुर्वेदी जी, आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
आपका ही बहुत बहुत धन्यवाद।